हेलो बेटा, कल हमने यहाँ तक पढ़ लिया था, आज उससे आगे की स्टार्ट कर रही हूँ। Dog marks out their own area on the road they can make out if another dog has come into their area by the smell of its urine and potty. यहाँ तक कल मैंने बता दिया था कि जो डॉग होते हैं, कुत्ते जो होते हैं, वो क्या करते हैं, अपने एरिया को मार्क करते हैं और इसीलिए आपने देखा होगा वो दीवारों पे या फिर कहीं पेड़ के पास यूरिन और पोटी करते रहते हैं। और वो इसलिए करते हैं ताकि वो अपनी यूरिन और पोटी की स्मेल को आसानी से पहचान सकें और अगर कोई दूसरा डॉग वहाँ पर मूवमेंट करता है तो उसको भी वो आसानी से आइडेंटिफाई कर सकें। नाउ नेक्स्ट आपके लिए यहाँ पर एक टेबल है। Write the names of five things whose smell you like and five thing whose smell you do not like. That is your homework. Uh, do in your notebook. Okay. After this, who so, sorry, why so. Today Rajni had to go out for some important works. यानी रजनी आज कुछ ज़रूरी काम से बाहर गई। She had to leave her six month old son Deepak with her sister Sushila. उसने अपने छः महीने के बच्चे को अपनी बहन सुशीला के पास छोड़ा। Sushila also has a baby of the same age. Sushila का भी उसकी ही बच्चे की एज का एक बच्चा था। If was it was funny that both the baby did potty at the same time. और ये बहुत ही मतलब एक तरीके से फ़नी था कि दोनों बच्चों ने एक ही समय पे क्या कर दी थी, पोटी कर दी थी। She happily cleaned her daughter but when she was clean her sister's son Deepak, she covered her nose with her dupatta. यानी उसने अपनी बेटी की जो पोटी थी वो तो आसानी से साफ़ कर दी, खुशी खुशी साफ़ कर दी, लेकिन जब उसने अपनी बहन के बेटे की पोटी साफ़ करनी थी दीपक की, तब उसने क्या किया, अपनी नोज़ को किससे कवर कर लिया था, दुपट्टे से कवर कर लिया था। सी हियर, यहाँ आपको क्या पता चला कि जो स्मेल थी मतलब उसने जो अपनी बहन के बेटे की जो पोटी थी उसको ऐसा लगा कि इसमें स्मेल ज़्यादा आएगी या फिर मतलब कुछ उसे ऐसा अनुभव हुआ, इस वजह से उसने क्या किया, तुरंत अपने नोज़ को कवर कर लिया। Most of the bird have their eyes on either side of the head. Their eyes can focus on two different things at a time. यानी अधिकतर जो बर्ड्स होती हैं उनकी जो आँखें होती हैं वो हेड के दोनों साइड होती हैं, यानी उनका जो सिर होता है उसके दोनों तरफ होती हैं। और ये क्या करती हैं, their eyes can focus on two different thing at a time. एक ही समय में दो अलग अलग चीज़ों पे क्या करती हैं, फोकस करने में वो हेल्प करती हैं। When they look straight ahead both their eyes focus on the same object. यानी अगर यहाँ कोई ऑब्जेक्ट है और उसको बर्ड कोई देखना चाह रही है तो उसका फोकस क्या होगा, पूरा इस पॉइंट के ऊपर होगा। कौन सी, दोनों आईज़ का। जैसे ये बर्ड है, ये अगर सामने रखी हुई कोई चीज़ को देखना चाह रही है तो इसकी ये दोनों जो आईज़ हैं इसका फोकस कहाँ होगा, इसके ऊपर होगा। और अदरवाइज़ क्या होता है, ये जैसे ये बर्ड है यहाँ पर, ये वाली बर्ड, ये क्या करेगी, ये यहाँ से इस तरफ भी देख पाती है और इस तरफ भी देख पाती है, यानी ये दोनों तरफ देखने में कैपेबल होते हैं। When they look straight ahead both their eyes focus on the same object. हो चुका है ये। You must have seen, you must have seen bird moving their neck very often. आपने देखा होगा बर्ड्स जो होती हैं अपने गले गर्दन को बहुत जल्दी जल्दी घुमाती हैं। Do you know why? आपको पता है क्यों? In most of the birds eyes are fix and can not move. यानी जो अधिकतर बर्ड्स होती हैं उनकी आँखें जो होती हैं वो फिक्स होती हैं, वो मूव नहीं करती हैं। इस वजह से क्या करती हैं, वो गर्दन को घुमाकर चारों तरफ देखने की कोशिश करती हैं। So birds have to turn their head to see around. ठीक है, अम, यहाँ देखो डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन दी हुई है बर्ड्स की। क्लोज your right आई और cover it with your hand. यदि आप किसी भी एक आँख को अपनी को बंद करते हो और क्या करते हो, दूसरी आँख से जब आप देखने की कोशिश करते हो तो मतलब हमें क्या होता है, उस आई से हमें जो हम देखना चाह रहे हैं वो ढंग से नहीं दिखाई देता है। कभी आप ट्राई करके देख सकते हो इस चीज़ को।
क्या दिया है? Tell your friend to stand to your right at some distance and ask him to some action. यानी आपने राइट I बंद की और उसी साइड में आपके फ्रेंड को अगर आपने खड़े होने के लिए कहा और वो कुछ एक्शन कर रहा है तो क्या आप उसको देख पाओगे? Could you see your friend's action without moving your neck? अपनी गर्दन को बिना हिलाए क्या आप उसके एक्शन को देख पाओगे? You try to look at your friend's action with both your eyes open but without moving your neck. यानी आप क्या कर सकते हो, अगर आपकी दोनों आँखें खुली हों तो बिना गर्दन को घुमाए क्या आप उसको देख पाओगे? What was the difference on looking with one or both eyes? यानी अगर आप एक आँख से देखते हो या दोनों आँखों से देखते हो तो उसमें क्या डिफरेंस होगा? Now toss a small ball or a coin, try to catch it. अगर आप बॉल को और या फिर जो कॉइन है उसको ऊपर की तरफ उछालते हो और उसको कैच करने की कोशिश करते हो, try this with both your eyes open. जब आपकी आप दोनों आँखें खुली हैं उस समय कैच करने की कोशिश करते हैं तो हम वो आसानी से कैच कर पाते हैं। बट अगर जो नेक्स्ट आपका दिया है उसमें क्या दिया है कि अगर हम किसी एक आँख को क्या कर दें, क्लोज कर दें, देखो imagine how it would be to have your eyes in the place of your ears. अगर आपकी आँखें कानों की जगह हो तब क्या होगा? What you what would you be able to do then which you can not do now. यानी उस समय आप क्या करोगे? Some birds like kite, eagle, vulture can see four time four times as far as we can. यानी हम जिस चीज़ को जितनी दूरी से देख पाते हैं हमसे ज़्यादा दूरी से, चार गुना ज़्यादा दूरी से कुछ बर्ड्स हैं जैसे ईगल है, वल्चर है, काइट्स है, ये देख पाती हैं। यानी अगर हम एक मीटर की डिस्टेंस से किसी वस्तु को आसानी से देख पाते हैं तो ये चार मीटर की डिस्टेंस से भी उस वस्तु को आसानी से देख सकते हैं, यानी हमसे चार गुना। Now can you guess from what distance can a eagle in the sky can see a roti on the ground. यानी आपने अभी फर्स्ट स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि कई बार हम लोग ग्राउंड में बैठे रहते हैं, जो क्रो होता है, ईगल होता है, वो हमारी रोटी को लेकर चला जाता है। यानी उसने क्या किया, बहुत ऊंचाई से उसको क्या हो गया, हमारी रोटी दिखाई दे गई। Do animal see colours? क्या एनिमल्स कलर देख सकते हैं? Animals can not see As many colours as we can, यानी हम जैसे बहुत सारे कलर देख सकते हैं वैसे एनिमल्स सारे कलर्स नहीं देख पाते हैं। See how things in these picture will be seen by the some animals, यानी कुछ एनिमल्स के थ्रू ये जो कलर्स दिखाई दे रहे हैं यही कलर्स दिखाई देते हैं, वो इसमें दिखाए गए हैं। It is believe that animals that are awake in the day time can see some colours. Those animal that are awake at night can see things only in black and white colours. It means अगर कोई एनिमल है जो दिन में जगता है वो क्या करता है, वो सारे कलर्स नहीं देख पाता बट कुछ कलर देख पाता है। और अगर कोई एनिमल ऐसा है जो रात भर जगता है वो सिर्फ ब्लैक एंड वाइट कलर ही देखने में कैपेबल होता है। शार्प ईयर, फोर्थ क्लास में आपने पढ़ा था कि जो बर्ड्स होती हैं उनके ईयर इजीली दिखाई नहीं देते हैं और।